हर व्यक्ति यह जानना चाहता है कि उसकी कुल आयु कितनी है। अगर आप भी यह जानना चाहते हैं तो बहुत आसानी से इस रहस्य को जान सकते हैं, जिसका उल्लेख शास्त्रों और पुराणों में भी हुआ है। इससे पहले आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो ये चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। इसी तरह के खास जानकारी आपको हमेशा मिलेगी। तो चलिए जानते हैं। कई लोगों की हथेली में Jeevan Rekha पर बहुत से कट के चिन्ह होते हैं। ऐसे में Jeevan Rekha को समझना कठिन होता है, इसलिए कुछ आसान तरीका भी है जिनसे आप अपनी आयु का रहस्य जान सकते हैं। हथेली में सबसे ऊपर कलाई के पास गोल रेखाएं होती हैं जिन्हें मणिबंध रेखा कहते हैं। मणिबंध रेखा से आयु का काफी हद तक अनुमान निकाल सकते हैं। Hastrekha विज्ञान में प्रत्येक मणिबंध रेखा की आयु 25 वर्ष मानी गई है, यानी कलाई में जितनी संख्या में मणिबंध रेखा होती है व्यक्ति की आयु उसी अनुरूप होती है। ध्यान देने वाली बात है कि इनकी संख्या किसी भी व्यक्ति की हथेली में अधिकतम 4 हो सकती है, यानी किसी की हथेली में 2 मणिबंध रेखा है तो यह माना जाता है कि उनकी आयु 45 से 50 साल हो सकती है। अपनी आयु के बारे में जानने का तीसरा तरीका है माथे की लकीरों को देखें। मणिबंध रेखा की तरह माथे की लकीरों को देखकर भी आयु का अनुमान लगाया जा सकता है। माथे की हर रेखा 20 वर्ष की आयु को दर्शाती है, यानी माथे पर जितनी साफ, स्पष्ट और अटूट रेखा होगी जो माथे के एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाती हो तो व्यक्ति की आयु उतनी ही 20 साल होगी। यानी 3 ऐसी रेखा होने पर व्यक्ति की आयु 50 से 55 साल हो सकती है। अपनी आयु को जानने का एक अन्य तरीका है जिसमें में आप अपनी उंगली की लंबाई से यह रहस्य जान सकते हैं। भविष्य पुराण में बताया गया है कि अपनी उंगली से शरीर नापने पर जो व्यक्ति 108 उंगली का होता है वह दीर्घायु होता और ऐसे व्यक्ति 70 से अधिक साल तक जीने वाले होते हैं। शरीर की लंबाई 100 उंगली होने पर मध्यम आयु होती है, जबकि 90 उंगली या उससे कम होने पर व्यक्ति अल्पायु होता है। तो इन कुछ खास तरीके से आप अपने बारे में जान सकते हैं और आपको अगले वीडियो में कुछ और खास जैसे आपका जीवन साथी छोटा कद का होगा या लंबा कद का, ये जानकारी आपको पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।